नमस्कार, आदाब, मैं हूं Arshad Bisru और आप देख रहे हैं Mewat Aaj Tak. आइए दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस वक्त मेवात आज तक की टीम पहुंची है नामक truck driver के पीड़ित परिवार से रूबरू कराना चाहते हैं, जिस truck driver की बड़े ही बेरहमी से, बड़ी ही निर्ममता के साथ पीट पीट करके फोरमैन द्वारा हत्या कर दी गई थी। एक शौकीन नामक truck driver को बड़ी बेरहमी से फोरमैन ने अपने घर बिठा करके पीट पीट कर मौत के घाट उतार दिया है। ऐसे में जानना चाहते हैं कि ये पीड़ित परिवार क्या मांग रखना चाहता है और सुना है कि बड़ा गरीब व्यक्ति है ये, जिसका ये बच्चा है जिसको मारा गया था। आइए, उसका ये पिताजी है, आ, आपको लग रहा है कि बड़ी सादगी में है बेचारा। इनसे जानना चाहते हैं सबसे पहले, इनका बेटा गया है। अंकल जी, क्या नाम आपका?
तो
तो जिस तरीके से आपके बेटे को बड़ी ही निर्मम तरीके से मारा गया है, तो इस पर पुलिस प्रशासन को क्या मैसेज देना चाहते हो आप?
इसको सजा मिलनी चाहिए, न्याय मिलना चाहिए, न्याय मिलना चाहिए।
सजा मिलनी चाहिए। तो किस तरीके से आपका जो बेटा था उसका व्यवहार कैसा था?
मोफ मुड़े ना मैं गाड़ी चला।
चलाता था ना? क्या नाम था उसका?
शौकीन।
कितने बच्चे हैं उसके?
शादी हुई अभी, आनी आनी जानी है।
कितने दिन पहले शादी हुई थी?
दो साल हो।
दो साल पहले शादी हुई थी।
हाँ, अब चाला हो या
आपको क्या लगता है किस तरीके से मारा गया है?
वो भाई बेरहमी से मारा गया है वो, बिल्कुल तरसा तरसा के नहीं।
अच्छा, वो जैसे कह रहे थे कि भाई इसने फांसी लगाई है, तो आपको क्या लगता है?
ना
आपको क्या आपका क्या कहना है?
ना उन्हें फांसी ना लगाई, उन्हें मारा है, तरसा तरसा के मारा हाँ
मारा है ना? ठीक है, लेकिन उनका कहना यह है कि उनके बेटे को तड़फा तड़फा कर मारा गया बड़ी बेरहमी से, एक छोटी सी बात के ऊपर। उसका भी कोई पता नहीं वो सच्चाई है, उसने डीजल चोरी करा था या बेचा था, नहीं बेचा था, इसको अल्लाह बेहतर जानता है। हो सकता है वो दबाव में बेचारा वहाँ पे कह रहा हो, लेकिन इनका कहना है कि बड़ी बेरहमी से उनको मारा पीटा गया था, तब जा करके उनकी मौत हुई है। और उसके बाद वो फांसी का बहाना बना रहे हैं और उस व्यक्ति को वहाँ से उठा करके कहीं अनजान जगह पर फेंक जाते हैं। इनका एक भाई है, इनसे जानना चाहते हैं, क्या नाम है आपका?
इरफान जी।
इरफान भाई, आप बताइए विस्तार से, क्या आ, कैसा था आपका भाई और क्यों मारा गया इसको?
जी कहा के मैं गाड़ी वाड़ी चलावे कारण खूब बढ़िया हो जी। कहा के मैं उसके कहा के मैं वह आगरा की तरफ से उधर से कहा के मैं उठा के लाए थे, ऐसा का नाम बताया था।
हम्म
उसको किडनैप करके लाए थे वे और ला के उसको घर पे बंधक बना के उसने रखा था।
हम्म
और उसको कारण पहली बार उसकी गाड़ी पे गया था, तीन चार दिन से वह कानून घर से कानून गायब था।
अच्छा।
उसने घर पे ला के उसको कानून मारा पीटा और कहा के बेरहमी से उसके मार मार कर उसको हत्या कर दी उसने।
हम्म
उसको मारने के बाद में उसको कहा में फेंकने के लिए ले गए घर से।
अच्छा।
हम उनके घर पे पहुंचे, उन्हें पैसे की मांग करी।
हम्म अच्छा।
फोन आया था हमारे पास में। फोन आने के बाद में हम पैसे चालीस हजार रुपये चालीस हज़ार रुपया, हम गरीब आदमी है जी, हमारे पास पैसा दिल्ली का जुगाड़ नहीं नहीं था, लेकिन इस बीच से करके नहीं उस उसके पास पैसा लेकर पहुंचे थे हम उटावड़, तो उनका फ़ोन स्विच ऑफ आया।
कितने पैसे मांगे थे उन्होंने? अच्छा। हम्म हम्म
फ़ोन उनका स्विच ऑफ आया तो हम उनके घर पे गए, पुलिस कंप्लेंट करी हम थाने में।
हम्म
थाने में पुलिस कंप्लेंट करने के बाद हमारी पुलिस साथ में गई थी, वहाँ से घर पे वो सब भाग गए।
जी ठीक है। देखिए, आपका जो ब्रदर था वो अब इस दुनिया में नहीं, वो चला गया, जाना सबको है, लेकिन अभी आपकी क्या मांग है?
ये भी मांगे जी। उसके बाद में हम कहा उसको तो मट्टी देकर आ गए, हमारा उसके बाद दादा भी उसके टेंशन में उसको कान में टेक हार्ट अटैक पड़ गई और एक घंटे बाद में उसको कान में मिट्टी देकर आए। हमें इंसाफ चाहिए, यही मांगे जी, हमारा सख्त सख्त कार्रवाई होनी चाहिए
ठीक है। इस घर में एक मौत नहीं बल्कि दो मौत हुई है। अब ये पीड़ित परिवार बता रहा है कि जब शौकीन ट्रक ड्राइवर को मिट्टी दे करके गांव आ रहा था तो करीब एक डेढ़ घंटे बाद उनका जो दादाजी था वो डिप्रेशन में आकर के आ, उसको शायद अटैक हुआ होगा या जो भी होगा, वो बेचारा उसके गम में वो भी इस दुनिया से चला गया है। अब कौन जिम्मेदार है इन दो दर्दनाक मौतों का? ऐसे में जो फोरमैन है और जो वो कंपनी मालिक है उनको भी यहाँ आना चाहिए, जिस कंपनी का वो फोरमैन था जिनके इशारे पर इस नौजवान को मारा गया था। तो अभी आपकी क्या मांग है?
जी। मांगे हम इंसाफ चाहिए, सख्त सख्त कार्रवाई होनी चाहिए
ठीक है, जिला प्रशासन को और जो वो कंपनी थी जिसमें वो फोरमैन काम करता था, जिस, जिसकी गाड़ी ये लड़का चलाता था, उस कंपनी से और जिला प्रशासन से क्या मांग है? मतलब क्या मुआवजा वगैरह मिलना चाहिए इनको?
जी। कागज हमें कानून मुआवजा मिलना चाहिए और कागज उनके इसके बच्चे नहीं थे।
बच्चे भी थे क्या इसके? अच्छा ठीक है। आप क्या लगते हो सर इसके? आप क्या लगते हो?
मैं नाना हाँ।
रिश्तेदार है, रिश्तेदार है ना? ठीक। देखिए, ये मृतक शौकीन के नाना जी हैं, बुजुर्ग हैं, बड़े तजुर्बेकार हैं, इनसे जानेंगे। नाना जी, क्या लगता है आपको इस मौत के पीछे?
इस मौत के पीछे उसका जो इन लोगों ने काम किए है वो एक दरिंदगी वाला काम है बोलना, और बेरहमी से वो बच्चे को मारा गया और उसके बाद में किसी और अनजान जगहों पर ले गया के फेंक दिए।
हम्म जी जी जी
ये तरीका नहीं होता है भाई फॉरमैन का।
जी
ये फॉरमैन नहीं है, ये कत्ल वाला आदमी है, जाहिल है, जालिम है, जालिम।
जी जी जी
और जालिम की जालिम को सजा सजाए मौत के सिवा कुछ ही नहीं होना उनको।
जी। तो जो कंपनी मालिक है, जिस कंपनी के वो फोरमैन थे, जिस कंपनी का ये ड्राइवर था, उस कंपनी के मालिक से उस कंपनी के लिए क्या कहना चाहते हैं आप?
जी, ये दोनों को यानी मालिक को भी सजा होना और तुम्हारे फॉरमैन को भी।
मालिक अभी तक आया कि नहीं आया यहाँ पर?
कोई नहीं आया हमारे घर तक, कोई नहीं आया।
मालिक का फर्ज बनता है, उसको आना चाहिए ना यहाँ पे।
वो मालिक का भी फर्ज बनता था और फॉरमैन के फॉरमैन तो भाग गया ना,
जी चलो, फोरमैन तो मुलजिम वो तो आएगा ही नहीं,
वो आएगा नहीं, मगर जो मालिक है, गाड़ी का मालिक है, वो मालिक भी नहीं आया, यहाँ तक नहीं आया।
तो गाड़ी मालिक को जो जो कंपनी मालिक है, जो गाड़ी मालिक है, उसको इस बच्चे के लिए, इसके पीड़ित परिवार के लिए मुआवजा मुआवजा भी देना चाहिए,
मुआवजा नहीं है हमको, तो हमारे बच्चे के वास्ते इंसाफ चाहिए बोलना, बिल्कुल इंसाफ चाहिए।
इंसाफ चाहिए।
जितने उसके अंदर तुम्हारे ख्याल से लोग है बोलना, उतनों को सजा होना, ये मांग है हमारी।
बिल्कुल ठीक बात है। वो वो भी इंसाफ का एक पार्ट होता है। इसके बीवी है, बच्चे हैं, माँ बाप हैं, एक जवान लड़का गया है, तो वो बेचारा गाड़ी चलाता था, तो उसके लिए उचित मुआवजा भी मिलना चाहिए जो एक कानूनी प्रक्रिया के तहत।
वो तो बात की बात है मन्ना भाई।
चलिए, जिला प्रशासन को क्या मैसेज दोगे?
जिला भाई जिला प्रशासन ने तो अभी अभी तक भी नहीं किए उन्होंने लोगों ने।
कोई अरेस्ट किया नहीं किया अभी?
हम लोग यहाँ से कल, कल तुम्हारे कल तक कम से कम सौ डेढ़ सौ लोग गए थे, उन्होंने सिर्फ आश्वासन दिए हमको कि अब हम उसको जल्दी से जल्दी पकड़ेंगे करके।
तो अभी एक भी दरिंदे को कोई गिरफ्तार नहीं किया।
एक दरिंदा नहीं पकड़े गया वरना एक भी नहीं।
जी दादाजी, क्या कहना चाहते हैं? अभी तक तो कोई पकड़ा नहीं गया है, क्या मैसेज दोगे पुलिस प्रशासन को?
यही देंगे जी, हमारो इंसाफ मिलना चाहिए बच्चा को। बुरी तरह मारो छोरा, बहुत बुरी तरह मारो, पेट्रोल तक भी भर दियो, वाके वाके नाड़ वाड़ सारी तोड़ दी।
जी
और वाके यहाँ निशान पाए, जान कुल्हाड़ी मारी है, क्या मारा उसके, बहुत नाजायज मारा है जी। पैसा ले जाते ले जाते हमने उससे कह दी पैसा तेरे अभी आ रहे हैं, और इतने गए पैसा लेके तुमने छोरा मार के फेंक दिया।
ठीक है। दोस्तों, आपने देखा और सुना, ये वही पीड़ित परिवार है, उसी मृतक शौकीन ट्रक ड्राइवर का यह मकान है। आप सब जानते हैं कि एक ट्रक ड्राइवर जान पर खेल करके चौबीस घंटे नींद नहीं, सो नहीं पाता है, लेकिन गाड़ी चला करके गाड़ी मालिक को कमा कर देता है, फोरमैन को कमा कर देता है, लेकिन उसके बाद में इन गरीब ट्रक ड्राइवरों की इस तरह से निर्मम हत्या कर दी जाती है, जो कि बड़ी ही शर्मनाक है। ऐसे लोगों को शर्म आनी चाहिए कि जो ऐसे किसी नौजवान जिसकी अभी महज डेढ़ से दो साल पहले शादी हुई थी और अभी उसको ज़बरदस्ती मार मार करके इन्होंने मौत के घाट उतार दिया है। अब मैं जिला प्रशासन व हरियाणा सरकार से और उस कंपनी मालिक से इस चैनल के माध्यम से अपील करना चाहता हूं कि इस पीड़ित परिवार को कानूनी प्रक्रिया के तहत उचित से उचित मुआवजा दिया जाए और जो दोषी अभी तक खुले में घूम रहे हैं उनको जल्द से जल्द गिरफ्तार करना ये पुलिस का कार्य है। और इसी के साथ साथ मैं कुछ अपने पत्रकार साथियों से ये निवेदन करना चाहता हूँ, रिपोर्टिंग इस प्रकार से करनी चाहिए, ना कि आप जो बहन बेटियों की जो वीडियो बनाते हैं आकर के फोटो लगाते हैं, बच्चों से क्या आप पूछते हैं, क्या यहाँ के बुजुर्ग लोग हैं, यहाँ के नौजवान, उनसे आपको पूछना चाहिए। आप आते हैं और चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह साल की लड़कियों से बांट लेते हैं आप, ये गलत बात है आपकी। दोस्तों, सबसे पहले हमारी खबर देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Mewat Aaj Tak चैनल को और साथ में दबाइए बेल आइकन घंटी।